घर को अच्छा और लग्जरी लुक देना है तो घर में फॉल सीलिंग करानी ही होती है, ऐसा ज़्यादातर लोग सोचते हैं, क्योंकि कुछ दिन पहले तक फॉल सीलिंग का कोई भी और ऑप्शन नहीं था। फॉल सीलिंग तो बहुत टाइप की होती है, जैसे कि PVC, gypsum, POP, wood and more, पर सब हैं तो फॉल सीलिंग ही। इस वीडियो में बताऊंगा बेस्ट ऑप्शन और सस्ता जो आप बिना फॉल सीलिंग के भी कर सकते हो। वीडियो में बने रहें, वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। इस वीडियो में जानेंगे पाँच छह लाइट के ऑप्शन सीलिंग में बिना फॉल सीलिंग के। जब हम अपने घर पे फॉल सीलिंग कराते हैं उसमें ज़्यादातर दो तीन लाइट ऑप्शन ही होते हैं हमारे पास, जैसे कि पैनल लाइट, कॉब लाइट या फिर हमारे स्टेप लाइट्स। पर अगर आप डायरेक्ट सीलिंग पे लाइटिंग कराते हो उसके लिए भी हमारे पास बहुत सारे ऑप्शन हैं, जैसे कि आप पैनल लाइट की जगह सरफेस पैनल लाइट लगवा सकते हो, कॉब की जगह आप सिलेंडर लाइट लगवा सकते हो और स्टेप लाइट की जगह आप profile light लगवा सकते हो। अब जानते हैं कैसे हम इन लाइटों से अपने घर को, अपनी सीलिंग को खूबसूरत बना सकते हैं। सबसे पहली बात, अगर आप फॉल सीलिंग नहीं करा रहे हो तो आपको प्लास्टर नहीं कराना है अपनी सीलिंग पे। कौन सा प्लास्टर नहीं कराना है आपको? सीमेंट और रेता वाला जो प्लास्टर होता है वो कभी भी नहीं कराना है। उससे प्रॉब्लम ये होगी कि प्लास्टर करने के बाद पीओपी होगी, पीओपी के बाद उस पर अंडुलेशन बहुत ज़्यादा आते हैं। कितनी भी अच्छी फिनिशिंग करा लो आप प्लास्टर की, सीलिंग के प्लास्टर की, या आप पुट्टी करा दो, उस पर अंडुलेशन ज़रूर आती है। जब आप लाइट ऑन करोगे अपने रूम की, अपने लिविंग रूम की, तो सीलिंग पे डायरेक्ट आपको अंडुलेशन देखने को मिलेगा ही। तो बेस्ट है कि आप सीलिंग पे पीओपी प्लास्टर कराओ। पीओपी प्लास्टर कराने की एक तो वजह यह है, इसकी कॉस्ट बहुत कम आती है। अगर आप नॉर्मल प्लास्टर कराओगे सीमेंट और रेते वाला तो आपका 40 से 50 रुपये स्क्वायर फीट पड़ेगा, और अगर आप पीओपी वाला कराओगे प्लास्टर तो उसका आपको 25 से 30 रुपये स्क्वायर फीट में हो जाएगा, पर उसकी फिनिशिंग बहुत ज़बरदस्त, बहुत शानदार आती है। डायरेक्ट सीलिंग लाइटिंग के लिए और भी ऑप्शन है, जैसे कि आपका double spots light, surface track lights, आपका सरफेस profile light और कॉर्नर profile light. अगर हम बात करें सरफेस पैनल लाइट की, तो अगर आप इनको लगवा रहे हो तो नेचुरल वाइट लगवाओ, नाइट में इसका इफेक्ट बहुत ज़बरदस्त आता है। स्पॉट लाइट्स जो होती हैं वो हमारी हाईलाइट्स वॉल होती हैं, जैसे कि आपने पेंटिंग लगा रखी है अपनी वॉल पे, या फिर आप अपने फर्नीचर को हाईलाइट करना चाहते हो, या फिर आप अपने किसी भी पार्टीशन को हाईलाइट करना चाहते हो अपने रूम में या फिर अपने लिविंग रूम में, तो आप स्पॉट लाइट लगा सकते हो। स्पॉट लाइट आपको एक तो सिंगल वाली भी आती है और एक एडजस्टेबल वाली भी आती है। इसमें ज़्यादातर कलर आपको मिल जाते हैं, जैसे कि ब्लैक हो गया, आपका गोल्डन हो गया, सिल्वर हो गया, वाइट हो गया। पर अगर आप ब्लैक कलर की सरफेस लाइट यूज़ करोगे, स्पॉट लाइट यूज़ करोगे, तो ये बहुत खूबसूरत लगती है ब्लैक कलर की लाइट्स। इस टाइम सीलिंग में सबसे ज़्यादा ट्रेंडिंग जो लाइट है बिना फॉल सीलिंग के वो है profile light. Profile light दो टाइप से आप लगवा सकते हो, एक तो सीलिंग में आप झिर्री काट के लगवा सकते हो और एक डायरेक्ट आप स्क्रू से लगवा सकते हो। अगर आप डायरेक्ट लगवाओगे तो वो उभरी हुई आपकी सीलिंग में नज़र आएगी। दो ऑप्शन है, जिस ऑप्शन से चाहो आप लगवा सकते हो, जितना चाहो आप डिज़ाइन, जैसा चाहो आप डिज़ाइन इसमें करवा सकते हो, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। और ये दिखने में बहुत खूबसूरत, बहुत अल्ट्रा लुक देती हैं, जैसे कि आप वीडियो में देख ही रहे हो। अगर बात करें profile light की फिनिशिंग में ये कितने कलर्स में अवेलेबल हैं, तो ये दो कलर्स में ज़्यादातर मार्केट में अवेलेबल हैं, एक तो एल्युमिनियम में और एक ब्लैक फिनिश में। वो आपकी चॉइस है, आप कौन से कलर चॉइस करना चाहते हो वो आपके ऊपर है। पर बात करूं अगर लुक वाइज, अगर आपने सही तरीके से इसको फिनिशिंग के साथ, डिज़ाइन के साथ अगर इंस्टॉल करा लिया तो रियल में ये फॉल सीलिंग से बहुत ज़्यादा खूबसूरत दिखती हैं और आधे से कम पैसों में भी आप इसको डिज़ाइन करा सकते हो अपने घर के रूम में। अब बात करते हैं कॉर्नर profile light की। कॉर्नर profile light भी बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगती है, पर एक बात का ध्यान आपको ज़रूर देना है, जैसे कि मैंने वीडियो में आपको पहले ही बता चुका हूं, अगर आप स्पेशली कॉर्नर light लगवाना चाहते हो, कॉर्नर profile light, तो उसमें कभी भी आपको प्लास्टर, सीमेंट और रेते वाला नहीं करवाना है, वरना होगा क्या, अगर आपने इसके बाद कराया और अंडुलेशन 100% आपको अपनी सीलिंग में नज़र आएगी और दिखने में वो बहुत ज़्यादा गंदी होगी और आपको ऐसा लगेगा कि आपका पूरा पैसा बर्बाद हो गया। तो याद रखें, अगर आप profile light लगवाना चाहते हो, कॉर्नर profile light, तो हमेशा आपको सीलिंग में पीओपी प्लास्टर ही कराना है। वीडियो में आगे जानेंगे इस profile light की कॉस्ट हमें क्या पड़ेगी। उससे पहले जानते हैं कि अगर हम profile light करवा रहे हैं तो वायरिंग कैसे देनी है। अगर आप नया घर बनवा रहे हो और आपने डिसाइड कर लिया है कि हमें फॉल सीलिंग नहीं करानी है, तो आप जगह जगह अपने लेंटर में जब आप लेंटर पड़वा रहे हो तो पाइप छोड़ सकते हो। बेस्ट तरीका है, अगर आपका न्यू ओल्ड घर है तो उसमें आप तार के अनुसार झिर्री कटवा के उसमें आप पुट्टी फिल करा दोगे तो वो light के वायर भी नज़र नहीं आएंगे और फिनिशिंग बहुत ज़बरदस्त आएगी। अब मार्केट में आपको दो टाइप की लाइट्स मिल जाएंगी, जिसमें आपको एक तो एक सिंगल कलर मिल जाता है और एक मोड मिल जाता है। सिंगल कलर की मत लो आप, मोड वाली लो, उसमें दो तीन कलर आपको मिल जाते हैं। जिस मोड में आप चलाना चाहते हो उस मोड में आराम से आप अपनी light को रनिंग कर सकते हो। अब बात करते हैं, अगर हम अपनी सीलिंग में डायरेक्ट सीलिंग में profile light लगवाते हैं तो उसकी क्या कॉस्ट आएगी। इसकी कॉस्ट आपकी एक सौ पचहत्तर रुपये रनिंग फिट से लेके दो सौ पंद्रह रुपये रनिंग फिट के अनुसार आ सकती है और ये रेट डिपेंड करता है कि आप किस सिटी में रह रहे हो और आप जो सीलिंग में डिज़ाइन करवा रहे हो वो डिज़ाइन कैसा है। अगर ज़्यादा टफ डिज़ाइन होगा उतना ही ज़्यादा आपका इलेक्ट्रीशियन आपसे पैसे ज़्यादा लेगा। अगर आपका इजी डिज़ाइन होगा तो उसके अनुसार वैसे ही पैसे लेगा और डिपेंड होता है कि आप किस टाइप की light परचेज कर रहे हो अपने सिटीज़ में। दोस्तों, अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है इस वीडियो से रिलेटेड तो आप कमेंट बॉक्स में हमसे पूछ सकते हो। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन ज़रूर ओपन कर लें ताकि हमारी न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में।